भाई जैसे कि आपको पता है कि इंटरनेट आप यूज करते होंगे और 5G internet की सुविधा काफी ज्यादा एरियाज पर आ चुकी है। और आपको ये भी पता होगा कि जब आप 5G internet का यूज करते हैं तो उधर पर आपको अनलिमिटेड डाटा देखने को मिलता है, बट ये अनलिमिटेड डाटा आपको अब कुछ दिन से नहीं देखने को मिलेगा because इस पर कुछ लिमिट लगा दी गई है। अब ये लिमिट कैसे क्या लगाई है, क्या न्यूज निकल के आ रही है, वो आज की इस वीडियो में आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। सो वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगी, इस वीडियो को लाइक कर देना एंड प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो प्रेस करना। So without wasting any more time, let's get started. जो न्यूज निकल के आ रही है, जैसे कि आपको पता ही है Jio unlimited 5G data अभी प्रोवाइड करा रहा है। आप कितना भी डाटा आप यूज करें, 5G अगर कनेक्ट कर रहा है तो आप कितना भी डाटा यूज करें उसकी कोई लिमिट नहीं है। और इसके साथ साथ Airtel भी आपको 5G data का सुविधा प्रोवाइड कराने लगी है, बट इस पर कुछ लिमिट लगने वाली है, अब आपको अनलिमिटेड देखने को नहीं मिलेगा। बात यह हो गई है कि वीआई ने ट्राई से जाकर कंप्लेन किया है कि भाई जियो और Airtel ये ऐसा क्यों कर रही हैं, अनलिमिटेड डाटा क्यों कस्टमर्स को प्रोवाइड कर रहे हैं, जिससे मेरा नुकसान हो रहा है और मेरे कस्टमर्स काफी ज्यादा जा रहे हैं Airtel और साथ में जियो के पास। तो वीआई की ऐसी कंडीशन हो चुकी है, ये अनलिमिटेड डाटा अगर प्रोवाइड भी कराएंगे, एक तो वैसे ही इनकी कंपनी काफी ज्यादा डाउन हो चुकी है, कर्जे में दबे हुए हैं, अब ये 5G data provide कराएंगे तो और भी ज्यादा दब जाएंगे। अब इन्होंने सोचा कि हम ट्राई से जाकर ये कंप्लेन कर देते हैं कि Airtel और जियो का 5G जो अनलिमिटेड डाटा देखने को मिलता है वो बंद करा देते हैं। अब ट्राई से कंप्लेन करने के बाद ट्राई ने कहा Airtel और साथ में जियो से कि भाई क्यों अनलिमिटेड डाटा प्रोवाइड करा रहे हैं, क्या आपकी टर्म एंड कंडीशन है, ये आप प्रोवाइड करा रहे हैं तो इस पर लिमिट भी है फिर नहीं लिमिट। तो इधर पर जियो और साथ में Airtel ने कुछ सफाई दिया है और इसके साथ साथ ये भी बताया कि इस पर लिमिट हम लोग लगाते हैं या फिर अनलिमिटेड प्रोवाइड करा रहे हैं। Airtel वालों ने कहा है कि जो हम इंटरनेट प्रोवाइड कराते हैं वो थर्टी डेज के लिए थ्री हंड्रेड जीबी का डाटा प्रोवाइड करा रहे हैं, जो कि अनलिमिटेड बिल्कुल भी नहीं प्रोवाइड करा रहे हैं। इस पर हमारी लिमिट लगी हुई है जो कि अनलिमिटेड बिल्कुल भी नहीं है। चलिए Airtel ने तो बता दिया कि इस पर हमने लिमिट लगा रखी है थ्री हंड्रेड जीबी की। अब जियो ने क्या बोला है उसका भी थोड़ा सा आप सुन लीजिए, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, जियो अपना अनलिमिटेड रहा है और अनलिमिटेड रहेगा भी। जियो ने डायरेक्ट बोल दिया कि हमारी जो कनेक्टिविटी है, हमारे जो नेटवर्क है वो वैसे ही काफी ज्यादा स्लो चलते हैं, जैसे कि कस्टमर्स काफी ज्यादा बोलते हैं कि जियो का इंटरनेट काफी ज्यादा स्लो चलता है। मैंने अपनी तरफ से खुद ही बोला है कि हमारे जो नेटवर्क है वो काफी ज्यादा स्लो चलता है और हम कस्टमर्स को अनलिमिटेड भी अगर प्रोवाइड कराते हैं तो वो फुल अनलिमिटेड का उपयोग नहीं कर पाएगा, because network की स्पीड काफी ज्यादा स्लो चलती है हमारी, तो कस्टमर बिल्कुल भी अनलिमिटेड का उपयोग नहीं कर पाएगा। मतलब जियो का कहना है कि जो इंटरनेट की स्पीड है वो काफी ज्यादा स्लो चलती है तो कस्टमर वैसे भी अनलिमिटेड का उपयोग नहीं कर पाएगा। मतलब आप समझ के चल सकते हैं जियो का जो इंटरनेट आपको देखने को मिलेगा वो अभी भी अनलिमिटेड देखने को मिलेगा, हालांकि थोड़ा सा आपको स्लो देखने को मिल जाती है उसकी स्पीड, बट अनलिमिटेड अभी भी देखने को मिलेगा, उसकी कोई लिमिट नहीं है। तो खुश हो जाइए, जियो में अभी कोई भी लिमिट नहीं लगी और Airtel में थ्री हंड्रेड जीबी की लिमिट लग चुकी है। कि ये पहली बार बिल्कुल भी नहीं हो रहा कि वीआई कंप्लेन कर रही है ट्राई से Airtel और जियो की, पहले भी ऐसा हो चुका है। जब Jio 4G unlimited internet launch हुआ था तब वीआई और साथ में Airtel ने भी कंप्लेन किया था ट्राई से कि भाई ये अनलिमिटेड क्यों प्रोवाइड करा रहे हैं, बट उनको भी बाद में अनलिमिटेड ही प्रोवाइड कराना पड़ा, Airtel को भी अनलिमिटेड प्रोवाइड कराना पड़ा और वीआई को भी अनलिमिटेड प्रोवाइड कराना पड़ा। ऐसा ही कुछ अभी हुआ है। अब साथ में Airtel तो प्रोवाइड करा रहा है 5G unlimited और जियो भी प्रोवाइड करा रहा है, बट खाली अकेला बचा है वीआई, because VI की कंडीशन इस टाइम पर काफी ज्यादा वीक हो चुकी है, तो इस कारण से वीआई ने कंप्लेन किया है, बट कंप्लेन को डिक्लाइन कर दिया गया। मेरे हिसाब से Airtel की लिमिट उन्होंने बता दी खुद, हम इतना कुछ प्रोवाइड करा रहे हैं, बट जियो ने तो सीधा सीधा बोल दिया कि हमारे इंटरनेट की काफी ज्यादा स्लो स्पीड है तो हम अनलिमिटेड ही कस्टमर्स को प्रोवाइड करा रहे हैं, मतलब कहने का उनका यही था। सो गाइस आज की इस वीडियो में कुछ इतनी इन्फॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करनी थी कि जियो में अभी भी अनलिमिटेड देखने को मिलता है और Airtel में आपको 300 जीबी की लिमिट भी देखने को मिल जाती है। बट आगे जो भी रूल्स आते हैं और नियम्स आते हैं मैं आपको चैनल पर वीडियोस बनाकर जरूर प्रोवाइड करूंगा। न्यू अपडेट जो आता है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना और नोटिफिकेशन बेल आइकन जो प्रेस करना। Thanks for watching guys.